Hello everyone, welcome back to our channel me and my students. कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। class 8 में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे कक्षा 8 का पाठ 12, pani ki kahani। यह पाठ लिखा गया है रामचंद्र तिवारी जी द्वारा और इस पाठ में लेखक ने बूंद के बारे में बताया है। जल की बूंद की बूंद कैसे निर्मित होती है, कैसे बनती है, उसका अस्तित्व क्या है और उसका जीवन क्या है, और वह कैसे सूर्य के निकलते ही वह भाप बनकर उड़ जाती है। तो इस प्रकार लेखक ने जो है वैज्ञानिक और काल्पनिक दोनों का सामंजस्य करके ओस की बूंद की जीवन यात्रा को दर्शाया है। तो इसमें जो जल चक्र है उसका वर्णन किया गया है कि जल चक्र है वो कैसे अपना कार्य करता है। इसमें कल्पना और वैज्ञानिकता का सहारा लेकर लेखक ने ओस की बूंद की जीवन की यात्रा के बारे में बहुत ही अच्छी तरह से बताया है। ओस की जो ये बूंद है वो अनेक अवस्थाओं से वायुमंडल, सौरमंडल, बादल कैसे बनती है, समुद्र में जाती है, ज्वालामुखी, नदी और नल से होते हुए पेड़ के पत्ते तक की अपनी यात्रा है वो बताती है। और ये ओस की बूंद है वो अपनी कहानी है वो स्वयं सुनाती है। तो चलो सुनते हैं कि ओस की बूंद क्या अपनी कहानी सुनाती है। तो pani ki kahani में क्या बताया गया है ये हम देखते हैं। तो कक्षा 8 में है पाठ 12, pani ki kahani। pani ki kahani, यहाँ पे लेखक है वो स्वयं के बारे में बता रहे हैं। लेखक और जो पानी की बूंद है उनका आपसी वार्तालाप चल रहा है। तो लेखक कह रहे हैं, मैं आगे बढ़ा ही था कि बेर की झाड़ी पर से मोती सी एक बूंद मेरे हाथ पर आ पड़ी। मेरे आश्चर्य का ठिकाना न रहा जब मैंने देखा कि ओस की बूंद मेरी कलाई पर से सरक कर हथेली पर आ गई। मेरी दृष्टि पड़ते ही वह ठहर गई। यहाँ पर लेखक ने काल्पनिकता का और मानवीकरण का सहारा लेकर पाठ को बहुत ही रोचक तरीके से बताया है। थोड़ी देर में मुझे सितार के तारों की सी झनकार सुनाई देने लगी। मैंने सोचा कि कोई बजा रहा होगा। चारों ओर देखा, कोई नहीं। फिर अनुभव हुआ कि यह स्वर मेरी हथेली से निकल रहा है। ध्यान से देखने पर मालूम हुआ कि बूंद के दो कण हो गए हैं और वे दोनों हिल हिल कर यह स्वर उत्पन्न कर रहे हैं, मानो बोल रहे हो।
उसी सुरीली आवाज में मैंने सुना, सुनो सुनो। मैं चुप था। फिर आवाज आई, सुनो सुनो। अब मुझसे न रहा गया, मेरे मुख से निकल गया, कहो कहो। ओस की बूंद मानो प्रसन्नता से हिली और बोली, मैं ओस हूँ। जानता हूँ, मैंने कहा। लोग मुझे पानी कहते हैं, जल भी मालूम है। मैं बेर के पेड़ में से आई हूँ। झूठी, मैंने कहा और सोचा, बेर के पेड़ से क्या पानी का फव्वारा निकलता है? तो इस तरह से लेखक की और ओस की बातें होती है। ओस अपना परिचय देती है और लेखक उससे बातें कर रहा है। बूंद फिर हिली, मानो मेरे अविश्वास से उसे दुख हुआ हो। सुनो, मैं इस पेड़ के पास की भूमि में बहुत दिनों से इधर उधर घूम रही थी। मैं कणों का हृदय टटोलती फिरती थी कि एकाएक पकड़ी गई। कैसे? मैंने पूछा। वह जो पेड़ तुम देखते हो न, वह ऊपर ही इतना बड़ा नहीं है, पृथ्वी में भी लगभग इतना ही बड़ा है। उसकी बड़ी जड़ें, छोटी जड़ें और जड़ों के रोए हैं। वे रोए बड़े निर्दयी होते हैं। मुझ जैसे असंख्य जल कणों को वे बलपूर्वक पृथ्वी में से खींच लेते हैं। कुछ को तो पेड़ एकदम खा जाते हैं और अधिकांश का सब कुछ छीनकर उन्हें बाहर निकाल देते हैं। क्रोध और घृणा से उसका शरीर कांप उठा। तो यहाँ पर ओस का कण है वो कहना चाहता है कि पेड़ की ओर इशारा करते हुए ओस की बूंद कहती है कि ये जो पेड़ दिखाई दे रहा है, ये तुम्हें जितना बड़ा दिखाई दे रहा है ये इतना बड़ा ही नहीं है। ये जितना पृथ्वी के ऊपर दिखाई देता है उसके साथ साथ उतना ही वह उसकी नीचे है। इसके साथ साथ पृथ्वी के अंदर वृक्ष की जड़ें हैं और रोए हैं वो भी उतने ही बड़े हैं जितना पृथ्वी के ऊपर वृक्ष दिखाई देता है। और ये जड़ें और रोए हैं वो बहुत सारी है, असंख्य जल कणों को भूमि में से खींच लेते हैं। यानी यहाँ पे बताया गया है कि पेड़ का पालन पोषण जड़ करती है। जड़ क्या होती है? पृथ्वी में से जितना भी ओस कण या पानी होता है उनको खींचकर पौधे को पोषण देती है और वहां तक पत्तियों तक वो पानी पहुंचाती है। उन्हें खींच लेती है, उन्हें नष्ट कर देते हैं। और अधिकांश जल कणों का सर्वस्व यानी वो जल कणों को अवशोषित करके उस पेड़ को पोषण देती है, छीन कर उन्हें बाहर निकाल देती है। तो इस बात से ओस कण है उसको गुस्सा आ रहा है कि उससे उनका अस्तित्व नष्ट हो जाता है। तुम क्या समझते हो कि वे इतने बड़े यूं ही खड़े हैं? उन्हें इतना बड़ा बनाने के लिए मेरे असंख्य बंधुओं ने अपने प्राण नाश किए हैं। मैं बड़े ध्यान से उसकी कहानी सुन रहा था।
हाँ, तो मैं भूमि के खनिजों को अपने शरीर में घुलाकर आनंद से फिर रही थी कि दुर्भाग्यवश एक रोए से मेरा शरीर छू गया। मैं कांपी, दूर भागने का प्रयत्न किया, परंतु वे पकड़कर छोड़ना नहीं जानते। मैं रोए में खींच ली गई। तो यहाँ पर ओसकण कहती है कि मैं तो आनंद से जो खनिज है, खनिज लवण है, उनको अपने में अवशोषित करके अपने घुलाकर आनंद से फिर रही थी, तो जो पेड़ों की जो रोए हैं, जड़ें हैं, उनके संपर्क में आ गई और उन्होंने मुझे खींच लिया। फिर क्या हुआ, मैंने पूछा। मेरी उत्सुकता बढ़ चली थी। मैं एक कोठरी में बंद कर दी गई। थोड़ी देर बाद ऐसा जान पड़ा कि कोई मुझे पीछे से धक्का दे रहा है और कोई मानो हाथ पकड़कर आगे को खींच रहा हो। मेरा एक भाई भी वहां लाया गया। उसके लिए स्थान बनाने के कारण मुझे दबाया जा रहा था। आगे एक और बूंद मेरा हाथ पकड़कर ऊपर खींच रही थी। मैं उन दोनों के बीच पिस चली थी। तो यहाँ पर जो पेड़ की जड़ें हैं जो कार्य करती है, वो पानी, वो ज़मीन में जो पानी होता है उनको खींचती है। तो उनमें जो बूंद बूंद कणे हैं वो आपस में जो रगड़ती है, आगे पीछे धक्का मुक्का होता है, तो पानी पानी इकट्ठा होकर जल बनता है, बूंद बूंद इकट्ठी होकर ही। तो फिर वो बूंद अपनी कहानी बता रही है कि मेरी स्थिति क्या हुई थी। मैं लगभग तीन दिन तक यह सांसत भोगती रही। मैं पत्तों के नन्हे नन्हे छेदों से होकर जैसे तैसे जान बचाकर भागी। मैंने सोचा था कि पत्ते पर पहुंचते ही उड़ जाऊंगी, परंतु बाहर निकलने पर ज्ञात हुआ कि रात होने वाली थी और सूर्य जो हमें उड़ने की शक्ति देते हैं जा चुके हैं और वायुमंडल में इतने जल कण उड़ रहे हैं कि मेरे लिए वहाँ स्थान नहीं है। तो मैं अपने भाग्य पर भरोसा कर पत्तों पर ही सिकुड़ी पड़ी रही। अभी जब तुम्हें देखा तो जान में जान आई और रक्षा पाने के लिए तुम्हारे हाथ पर कूद पड़ी। यहाँ पर ओस बूंद कहना चाहती है कि मैं पत्तों के बीच में छिपकर अपने प्राणों की रक्षा कर रही थी और यह सोच रही थी कि पत्तों से बाहर कूद जाऊंगी और सूर्य सूर्य की उष्मा प्राप्त करते हैं तो उस उष्मा को पाकर भाप बनकर ये उड़ जाते हैं और बादल में मिल जाते हैं, अपने परिवार में चले जाते हैं। लेकिन जब उसने देखा तो क्या हुआ कि रात होने वाली है और रात में सूर्य की उष्मा नहीं प्राप्त होती। तब उसने सोचा कि मैं यहाँ पर तुम्हारे हाथ पर कूद पड़ी। इस दुख तथा भावपूर्ण कहानी का मुझ पर बड़ा प्रभाव पड़ा। मैंने कहा, जब तक तुम मेरे पास हो कोई पत्ता तुम्हें न छू सकेगा।
भैया, तुम्हें इसके लिए धन्यवाद है। मैं जब तक सूर्य न निकले तभी तक रक्षा चाहती हूँ। उनका दर्शन करते ही मुझमें उड़ने की शक्ति आ जाएगी। मेरा जीवन विचित्र घटनाओं से परिपूर्ण है। मैं उसकी कहानी तुम्हें सुनाऊंगी तो तुम्हारा हाथ तनिक भी न दुखेगा। अब ओस की बूंद है वो अपनी कहानी शुरू करती है कि वो उसका जन्म कहाँ हुआ और कैसे उसकी यात्रा यहाँ तक पहुंची। और वो सुबह तक का ही शरण चाहती है, क्योंकि सूर्य उदय होने पर उसमें क्या होती है, ताकत आ जाती है, यानी सूर्य की उष्मा प्राप्त करने पर वह भाप बनकर उड़ जाएगी। फिर लेखक कहता है, अच्छा सुनाओ। बहुत दिन हुए मेरे पुरखे हद्रजन और ओसजन, यानी कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ये तो हमें पता ही है कि जल का निर्माण हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर होता है। तो मेरे पुरखे हद्रजन और ओसजन नामक दो गैसें सूर्यमंडल में लपटों के रूप में विद्यमान थी। सूर्यमंडल अपने निश्चित मार्ग पर चक्कर काट रहा था। वे दिन थे जब हमारे ब्रह्मांड में उथल पुथल हो रही थी, अनेक ग्रह और उपग्रह बन रहे थे। ठहरो, क्या तुम्हारे पुरखे अब सूर्यमंडल में नहीं हैं? है, उनके वंशज अपनी भयावह लपटों से अब भी उनका मुख उज्जवल किए हुए हैं। हाँ, तो मेरे पुरखे बड़ी प्रसन्नता से सूर्य के धरातल पर नाचते रहते थे। एक दिन की बात है कि दूर एक प्रचंड प्रकाश पिंड दिखाई पड़ा। उनकी आंखें चौंधियाने लगी। यह पिंड बड़ी तेजी से सूर्य की ओर बढ़ रहा था। ज्यों-ज्यों पास आता जाता था उसका आकार बढ़ता जाता था। यह सूर्य से लाखों गुना बड़ा था। उसकी महान आकर्षण शक्ति से हमारा सूर्य जल उठा। ऐसा ज्ञात हुआ कि उस ग्रह राज से टकराकर हमारा सूर्य चूर्ण हो जाएगा। वैसा न हुआ। वह सूर्य से सहस्त्रों मील दूर से ही घूम चला, परंतु उसकी भीषण आकर्षण शक्ति के कारण सूर्य का एक भाग टूटकर उसके पीछे चला। सूर्य से टूटा हुआ भाग इतना भारी खिंचाव संभाल न सका और कई टुकड़ों में टूट गया। उन्हीं में से एक टुकड़ा हमारी पृथ्वी है। यह प्रारंभ में एक बड़ा आग का गोला थी। तो इस तरह से ओस की बूंद ने पृथ्वी के निर्माण की कहानी बताई कि कैसे पृथ्वी और अन्य ग्रह जो पृथ्वी के आसपास जो सूर्य के चक्कर लगाते हैं उन ग्रहों का निर्माण कैसे हुआ। हमारी पृथ्वी भी पहले सूर्य की तरह ही गर्म थी, उस पर जीवन संभव नहीं था, जीवन कुछ भी नहीं था, प्राणी पशु जीव जंतु कुछ भी नहीं थे, वनस्पतियां पेड़ पौधे ये भी नहीं थे। फिर धीरे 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 पृथ्वी का जो वातावरण है, पर्यावरण है, वो शांत हुआ, धीरा धीमा हुआ, ठंडा हुआ, तब यहाँ पे जीवन हुआ। तो लेखक कहते हैं ऐसा, परंतु उन लपटों से तुम पानी कैसे बनी?
मुझे ठीक पता नहीं। हाँ, यह सही है कि हमारा ग्रह ठंडा होता चला गया। और मुझे याद है कि अरबों वर्ष पहले मैं हदरजन और ओसजन के रासायनिक क्रिया के कारण उत्पन्न हुई हूँ। उन्होंने आपस में मिलकर अपना प्रत्यक्ष अस्तित्व गंवा दिया है और मुझे उत्पन्न किया है। मैं उन दिनों भाप के रूप में पृथ्वी के चारों ओर घूमती फिरती थी। उसके बाद न जाने क्या हुआ। जब मुझे होश आया तो मैंने अपने को ठोस बर्फ के रूप में पाया। मेरा शरीर पहले भाप रूप में था, वह अब अत्यंत छोटा हो गया था। वह पहले से कई सत्रहवां भाग रह गया था। मैंने देखा मेरे चारों ओर मेरे असंख्य साथी बर्फ बने पड़े थे। जहां तक दृष्टि जाती थी बर्फ के अतिरिक्त कुछ दिखाई न पड़ता था। जिस समय हमारे ऊपर सूर्य की किरणें पड़ती थी तो सौंदर्य बिखर पड़ता था। हमारे कितने साथी ऐसे भी थे जो बड़ी उत्सुकता से आंधी में ऊंचा उड़ने, उछलने कूदने के लिए कमर कसे तैयार बैठे थे। यहाँ पर ओस ने अपने जो रूप है, भाप की अवस्था, ठोस अवस्था, तरल अवस्था, पानी की तीन अवस्थाएं होती है, ठोस अवस्था, तरल अवस्था और वाष्प अवस्था, इन तीनों रूपों के बारे में बताया है। तो ओस कहती है कि मैं पहले भाप रूप में थी, फिर मेरा परिवर्तन बर्फ के रूप में यानी ठोस रूप में हो गया था। तो हम सूर्य के दर्शन के लिए उत्सुक थे और सूर्य के दर्शन के बाद में हम उड़ने को तैयार थे। बड़े आनंद का समय रहा होगा वहाँ, बड़े आनंद का। कितने दिनों तक? कई लाख वर्षों तक। कई लाख? हाँ, चौंको नहीं। मेरे जीवन में सौ दो सौ वर्ष दाल में नमक के समान भी नहीं है। मैंने ऐसे दीर्घजीवी से वार्तालाप करते जान अपने को धन्य माना और ओस की बूंद के प्रति मेरी श्रद्धा बढ़ चली। हम शांति से बैठे एक दिन हवा से खेलने की कहानियां सुन रहे थे कि अचानक ऐसा अनुभव हुआ मानो हम सरक रहे हों। सबके मुख पर हवाइयां उड़ने लगी। अब क्या होगा? इतने दिन आनंद से काटने के पश्चात अब दुख सहन करने का साहस हम में न था। बहुत पता लगाने पर हमें ज्ञात हुआ कि हमारे भार से ही हमारे नीचे वाले भाई दबकर पानी हो गए हैं। उनका शरीर ठोसपन को छोड़ चुका है और उनके तरल शरीर पर हम फिसल चले हैं। मैं कई माह समुद्र में इधर उधर घूमती रही। फिर एक दिन गर्म धारा से भेंट हो गई। धारा के जलते अस्तित्व को ठंडक पहुंचाने के लिए हमने उसकी गर्मी सोखनी प्रारंभ कर दी और इसके फलस्वरूप मैं पिघल पड़ी और पानी बनकर समुद्र में मिल गई।
समुद्र का भाग बनकर मैंने जो दृश्य देखा वह वर्णनातीत है। मैं अभी तक समझती थी कि समुद्र में केवल मेरे बंधु बांधवों का ही राज्य है, परंतु अब ज्ञात हुआ कि समुद्र में चहल पहल वास्तव में दूसरे ही जीवों की है और उसमें नीरा नमक भरा है। पहले पहल समुद्र का खारापन मुझे बिल्कुल नहीं भाया, जी मचलाने लगा, पर धीरे धीरे सब सहन हो चला। तो ओस की बूंद अब समुद्र में आ गई है और वह जो सोच रही थी हमारा समुद्र तो विशाल है, बहुत पानी से भरा है और उसमें ऐसे ही असंख्य जीव जंतुओं का वास है और नीचे वनस्पतियों का वास है, वनस्पतियां हैं ढेरों और अनेक जीव जंतु वहां पर पल रहे हैं। तो उसी बात को यहाँ पर ओस की बूंद बता रही है। एक दिन मेरे जी में आया कि मैं समुद्र के ऊपर तो बहुत घूम चुकी हूँ, भीतर चलकर भी देखना चाहिए कि क्या है। इस कार्य के लिए मैंने गहरे जाना प्रारंभ कर दिया। मार्ग में मैंने विचित्र विचित्र जीव देखे। मैंने अत्यंत धीरे धीरे रेंगने वाले घोंघे, जालीदार मछलियाँ, कई कई मन भारी कछुए और हाथों वाली मछलियाँ देखी। एक मछली ऐसी देखी जो मनुष्य से कई गुना लंबी थी। उसके आठ हाथ थे। वह इन हाथों से अपने शिकार को जकड़ लेती थी। तो यहाँ पर ओस की बूंद ने समुद्र के अंदर जो रहते हैं विभिन्न मछलियाँ, जीव जंतु, पेड़ पौधों, उनका वर्णन कर रही है। मैं और गहराई की खोज में किनारों से दूर गई तो मैंने एक ऐसी वस्तु देखी कि मैं चौंक पड़ी। अब तक समुद्र में अंधेरा था, सूर्य का प्रकाश कुछ ही भीतर तक पहुंच पाता था और बल लगाकर देखने के कारण मेरे नेत्र दुखने लगे थे। मैं सोच रही थी कि यहाँ पर जीवों को कैसे दिखाई पड़ता होगा कि सामने ऐसा जीव दिखाई पड़ा मानो कोई लालटेन लिए घूम रहा हो। यह एक अत्यंत सुंदर मछली थी। इसके शरीर से एक प्रकार की चमक निकलती थी जो इसे मार्ग दिखलाती थी। इसका प्रकाश देखकर कितनी छोटी छोटी अनजान मछलियां इसके पास आ जाती थी और यह जब भूखी होती थी तो पेट भर उनका भोजन करती थी। तो देखो कैसे ओस की बूंद है वो समुद्र के अंदर की जो जीवन है उनका वर्णन कर रही है। वो बता रही है कि मैंने ऐसे ऐसे जीव देखे हैं। तो एक ऐसी मछली का भी यहाँ पर वर्णन किया है कि उसके शरीर से क्या होता है, प्रकाश चमकता है, उससे उसको रास्ता भी दिखाई देता है और उसके भोजन की भी पूर्ति हो जाती है। तो ऐसे अनेकों जीव है हमारे समुद्र में जो ओस की बूंद है अपनी मुख जुबानी कह रही है और लेखक सुन रहे हैं।
आगे देखो और ओस की बूंद क्या क्या बातें बताती है। विचित्र है, जब मैं और नीचे समुद्र की गहरी तह में पहुंची तो देखा कि वहां भी जंगल है। छोटे ठिंगने मोटे पत्ते वाले पेड़ बहुतायत से उगे हुए हैं। वहां पर पहाड़ियां हैं, घाटियां हैं। इन पहाड़ियों की गुफाओं में नाना प्रकार के जीव रहते हैं जो निपट अंधे तथा महाआलसी हैं। तो ओस की बूंद और नीचे गहराई पर जाती हैं तो वहाँ पर सूर्य का प्रकाश तो बिल्कुल भी नहीं है। तो वहाँ के जो वातावरण है, जो वहाँ पर वनस्पतियाँ हैं, जंगल है और वहाँ के जीवों के बारे में बता रही है। यह सब देखने में मुझे कई वर्ष लगे। तो ओस की बूंद है, उसका जीवन बहुत बड़ा है, तो समुद्र में भी उसने कई वर्ष बिताए हैं। फिर जाके आगे देखो उसके साथ क्या हुआ। यह सब देखने में मुझे कई वर्ष लगे। जी में आया कि ऊपर लौट चलें, परंतु प्रयत्न करने पर जान पड़ा कि यह असंभव है। मेरे ऊपर पानी की कोई तीन मील मोटी तह थी। मैं भूमि में घुसकर जान बचाने की चेष्टा करने लगी। तो ओस की बूंद इतनी गहराई में चली गई थी, यानी समुद्र की गहराई है वो तीन मील से भी ज़्यादा है। तो वो ऊपर जाना चाहते थे, लेकिन वो तो ऊपर नहीं जा सकी, उसे नीचे ही जाना था। यह मेरे लिए कोई नई बात नहीं थी। करोड़ों जलकण इसी भांति अपने जान बचाते हैं और समुद्र का जल नीचे धंसता जाता है। मैं अपने दूसरे भाइयों के पीछे पीछे चट्टान में घुस गई। कई वर्षों में कई मील मोटी चट्टान में घुसकर हम पृथ्वी के भीतर एक खोखले स्थान में निकले और एक स्थान पर इकट्ठा होकर हम लोगों ने सोचा कि क्या करना चाहिए। कुछ की सम्मति में वहीं पड़ा रहना ठीक था, परंतु हम में कुछ उत्साही युवा भी थे। वे एक स्वर में बोले, हम खोज करेंगे, पृथ्वी के हृदय में घूम घूम कर देखेंगे कि भीतर क्या छिपा हुआ है। तो इसमें बताया है कि पृथ्वी के नीचे जाने पर कुछ पानी तो वहीं रह जाता है और कुछ धीरे धीरे रिसकर आगे बढ़ता है। तो ओस की बूंद ने भी कहा कि हम भी उसी में थे कि हमें तो पृथ्वी में घूम घूम कर देखना है कि इसके अंदर और क्या छुपा हुआ है। अब हम शोर मचाते हुए आगे बढ़े तो एक ऐसे स्थान पर पहुंचे जहां ठोस वस्तु का नाम भी न था। बड़ी बड़ी चट्टानें लाल पीली पड़ी थी और नाना प्रकार की धातुएं इधर उधर बहने को उतावली हो रही थी। अब जो ओस बूंद है वो पृथ्वी के गर्भ में चली गई, जहाँ पर अनेक प्रकार के खनिज तत्व पाए जाते हैं और बड़ी बड़ी पृथ्वी के नीचे भी बड़ी बड़ी चट्टानें हैं। तो खनिज हमें पृथ्वी के भीतर से ही प्राप्त होते हैं। इसी स्थान के आसपास एक दुर्घटना होते होते बची। हम लोग अपनी इस खोज से इतने प्रसन्न थे, अंधाधुंध बिना मार्ग देखे बढ़े जाते थे। इससे अचानक एक ऐसी जगह जा पहुंचे जहां तापक्रम बहुत ऊंचा था। यह हमारे लिए असहाय था। हमारे अगुआ कांपे और देखते देखते उनका शरीर ओसजन और हदरजन में विभाजित हो गया।
इस दुर्घटना से मेरे कान खड़े हो गए। मैं अपने और बुद्धिमान साथियों के साथ एक और निकल भागी। अब इस स्थान पर ये जो तापक्रम बड़ा है पृथ्वी का, ये ऐसे स्थान पर है जहाँ पर क्या ज्वालामुखी का विस्फोट होता है, तो उस जगह पर ये ओस की कण पहुँच गई है। हम लोग अब एक ऐसे स्थान पर पहुँचे जहाँ पृथ्वी का गर्भ रह रहकर हिल रहा था। एक बड़े जोर का धड़ाका हुआ, हम बड़ी तेजी से बाहर फेंक दिए गए। हम ऊँचे आकाश में उड़ चले। इस दुर्घटना से हम चौंक पड़े। तो इसमें पृथ्वी के गर्भ में उच्च तापक्रम वाले ऐसे स्थान पर पहुँच जाती है ओसकण, जिसमें क्या होता है, संचित जो जलकण, धातु आदि ठोस पदार्थों के कारण आगे न बढ़ पाने पर एक विशेष स्थान पर इकट्ठे होते चल जाती हैं और इस स्थान पर ओस कणों द्वारा आगे बढ़ने के लिए किए गए प्रयत्न से भूमि में रुक रुक कर कंपन होना प्रारंभ हो जाता है और यही कंपन क्या होता है, कालांतर में एक बड़े विस्फोट के रूप में पृथ्वी पर ज्वालामुखी के रूप में प्रकट हो जाता है। फिर फिर फटी हुई धरती है, उसके गर्भ से नि, क्या निकलता है, लावा निकलता है। तो धुआँ, रेत, ये पिघली धातुएँ और आग की लपटों के भयावह दृश्य दूर से ही शोभन लगते हैं, लेकिन पास से वो बहुत ही खतरनाक होते हैं। ओस कणों को फिर पुनः अपने ज्वालामुखी की आग, धुआँ, धूल के पास जाने का साहस नहीं होता है। वे दूर से ही उन्हें बार बार देखते रहते हैं। पीछे देखने से ज्ञात हुआ कि पृथ्वी फट गई है और उसमें धुआँ, रेत, पिघली धातुएँ और लपटें निकल रही है और ये दृश्य बड़ा ही शानदार था और इसे देखने की हमें बार बार इच्छा होने लगी। मैं समझ गया, तुम ज्वालामुखी की बात कह रही हो। अब लेखक उससे वार्तालाप कर रहे हैं। हाँ, तुम लोग उसे ज्वालामुखी कहते हो। अब जब हम ऊपर पहुँचे तो हमें एक और भाप का बड़ा दल मिला। हम गरज कर आपस में मिले और आगे बढ़े। पुरानी सहेली आंधी के भी हमें यहाँ दर्शन हुए। वह हमें पीठ पर लादे, कभी इधर ले जाती और कभी उधर। वह दिन बड़े आनंद के थे। हम आकाश में स्वच्छंद किलोले करते फिरते थे। अब ओस की बूंद है वो समुद्र से पृथ्वी के भीतर से बाहर पृथ्वी के ऊपर आ गई है, तो यहाँ पर आंधी से उसका मेल होता है और वो आंधी है वो उसकी बूंद को कभी इधर और कभी उधर फिराती है। बहुत से भाप जल कणों के मिलने के कारण हम भारी हो चले और नीचे झुकाए और एक दिन बूंद बनकर नीचे कूद पड़े। और इसी तरह बादल बनकर फिर भारी जो जल कण है आपस में मिले, बादल बने और बादल से फिर बरस कर नीचे आ गए और बूंद बनकर नीचे कूद पड़े। नीचे यानी बरसात के साथ नीचे आ गई।
मैं एक पहाड़ पर गिरी और अपने साथियों के साथ मेली कुचेली हो एक और बह चली। पहाड़ों में एक पत्थर से दूसरे पत्थर पर कूदने और किलकारी मारने में जो आनंद आया वह भूला नहीं जा सकता। यहाँ पर ओस की बूंद कहती है, जब बरसात हुई तो मैं पहाड़ों पर गिरी और नदी के रूप में समतल मैदान पर चलने लगी, बहने लगी। तो यहाँ पर पहाड़ों पर कूदना और वो आनंददायक था। हम एक बार बड़ी ऊंची शिखर पर से कूदे और नीचे एक चट्टान पर गिरे। बेचारा पत्थर हमारे प्रहार से टूटकर खंड खंड हो गया। यह जो तुम इतनी रेत देखते हो, पत्थरों को चबा चबा कर हम ही बनाते हैं। तो यहाँ पर जो पत्थर होते हैं, पत्थरों पर पानी की जो धारा गिरती है, तो उन धारा के गिरने से वो पत्थर खंडित हो जाते हैं और वो धीरे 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 बार बार उन पर जो पानी गिरता है उससे क्या होता है, छोटे छोटे कणों में वो विभक्त हो जाते हैं और वो रेत होती है वो उन्हीं पत्थरों के टुकड़े होते हैं। तो इसमें पानी कह रही है कि उन पत्थरों को रेत में बदलने का कार्य हम ही करते हैं। जिस समय हम मौज में आते हैं तो कठोर से कठोर वस्तु हमारा प्रहार सहन नहीं कर सकती। अपनी विजयों से उन्मत्त होकर हम लोग इधर उधर बिखर गए। मेरी इच्छा बहुत दिनों से समतल भूमि देखने की थी, इसलिए मैं एक छोटी धारा में मिल गई। ओस बूंद है वह पहाड़ों पर से बहती हुई एक छोटी धारा यानी छोटी नदी में मिल गई। सरिता के वे दिवस बड़े मजे के थे। हम कभी भूमि को काटते, कभी पेड़ों को खोखला कर उन्हें गिरा देते। बहते बहते मैं एक दिन एक नगर के पास पहुंची। मैंने देखा कि नदी के तट पर एक ऊंची मीनार में से कुछ काली काली हवा निकल रही है। यहाँ पर फैक्ट्री की बात हो रही है। फैक्ट्री में से काला काला धुआं निकलता है और उसका जो गंदा पानी है वो नदियों में बहा दिया जाता है। मैं उत्सुक हो उसे देखने को क्या बढ़ी कि मैं अपने हाथों दुर्भाग्य को न्योता दिया। जो ही मैं उसके पास पहुंची, अपने और साथियों के साथ एक मोटे नल में खींच ली गई। कई दिनों तक मैं नल नल घूमती फिरी। मैं प्रतिक्षण उसमें से निकल भागने की चेष्टा में लगी रहती। भाग्य मेरे साथ था। बस एक दिन रात के समय मैं ऐसे स्थान पर पहुंची जहां नल टूटा हुआ था। मैं तुरंत उसमें होकर निकल भागी और पृथ्वी में समा गई। जल बूंद है उस नाले में से जो पानी सप्लाई होता है घरों में, उसमें से होती होती कहीं पर नल टूटा हुआ था, उसमें से निकलकर वो पृथ्वी में समा गई। फिर अंदर ही अंदर घूमते घूमते इस बेर के पेड़ के पास पहुंची। तो पृथ्वी के अंदर समाई और यहाँ पे जो बेर का पेड़ है उसकी जड़ों में पहुंचकर मैं पत्तियों के द्वारा बाहर तुम्हारी हथेली पर आ गई। वो इस तरह से अपना ये कहानी बता रही है। वह रुकी, सूर्य निकल आए थे। तो पानी की कहानी सुनते सुनते सूर्य उदय हो गया और सूर्य निकल आए। बस, मैंने कहा, हाँ मैं अब तुम्हारे पास नहीं ठहर सकती। सूर्य निकल आए हैं, तुम मुझे रोक कर नहीं रख सकते।
सूर्य निकल आए इसका मतलब है सूर्य की उष्मा में वह वाष्प बनकर उड़ जाएगी। वह ओस की बूंद धीरे धीरे घटी और आंखों से ओझल हो गई। इस तरह से ओस की बूंद ने अपनी कहानी बताई कि किस तरह से उसका निर्माण होता है और किस तरह से वह अनेक अनेक स्थानों से होती हुई अपना जीवन बताती है। पाठ के लेखक हैं रामचंद्र तिवारी। तो कैसा लगा आपको ये पाठ? अपने विचार ज़रूर साझा कीजिए और हम अगले वीडियो में इस पाठ के प्रश्न उत्तर करेंगे। तब तक धन्यवाद।